हेलो एवरीवन तो आज के वीडियो में हम जो गुफाओं का हमारा सीरीज़ चल रहा है, उसमें आज हम बादामी गुफा को पढ़ेंगे, ठीक है? तो देख लीजिए तो सबसे पहले तो इसका टाइम पीरियड क्या है? तो टाइम पीरियड इसका हो जाएगा छठी से सातवीं शताब्दी हो जाएगा, ठीक है? कब हो जाएगा? तो छठी से सातवीं शताब्दी हो जाएगा। स्थिति देख लीजिए तो स्थिति जो इसका है वो कर्नाटक, अगर स्टेट पूछे या राज्य पूछे तो क्या है? तो राज्य आपका कर्नाटक हो जाएगा। कभी भी मध्य प्रदेश मत लगाइएगा, क्योंकि अक्सर लोग जल्दबाजी में बादामी दे देगा और ऑप्शन में मध्य प्रदेश दे देगा। अधिकतर लोग क्या करेंगे तो मध्य प्रदेश लगा देते हैं। तो आप लोग मध्य प्रदेश नहीं, आंखें एकदम ध्यान से देख के आंखों से और उसके बाद से इसमें ऑप्शन को सेलेक्ट करिएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? पूछे कि अगर बादामी किस राज्य में स्थित है तो मध्य प्रदेश नहीं होगा, क्या हो जाएगा? तो वो कर्नाटक हो जाएगा, ठीक है। जिला अगर डिस्ट्रिक्ट पूछे तो बीजापुर हो जाएगा और स्थान पूछे कौन सा तो आई होल हो जाएगा, ठीक है। प्राचीन नाम क्या है? तो बादामी के गुफाओं का प्राचीन नाम क्या है? तो वो वात्यापीपुरम हो जाएगा। क्या नाम होगा? तो वात्यापीपुरम हो जाएगा। गुफाओं का निर्माण देख लीजिए, तो गुफाओं का जो निर्माण है, तो अगर पूछा जाए कि प्रारंभ किसने किया तो वो कीर्तिवर्मन फर्स्ट हो जाएंगे। किसने किया? तो कीर्तिवर्मन प्रथम हो जाएंगे। अगर पूर्ण करने की बात आए कि शुरू तो भैया कीर्तिवर्मन ने करा दिया, अब इसको पूरा किसने किया, तो पूरा कौन करेगा? तो वो पुलकेशिन सेकंड और मंगलेश। ये आपका दोनों किसी नोट्स में आपको ये मिलेंगे, किसी नोट्स में आपको ये मिलेंगे, ठीक है। तो आप ये दोनों ध्यान रखिएगा। वैसे मंगलेश को तो ज़्यादा ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये हमारे हो जाएंगे कि शुरू किसने कराया, तो प्रारंभ कौन कराएगा, तो वो कीर्तिवर्मन प्रथम हो जाएंगे। पूर्ण कौन कराएगा, तो पुलकेशिन द्वितीय और मंगलेश हो जाएंगे। अब आ जाएगा कि खोज, तो बादामी की गुफाओं का खोज किसने किया, खोज किसने किया, तो कौन करेगा, स्टेला क्रैमरिश करेंगी, ठीक है, स्टेला क्रैमरिश करेंगी। और कब करेंगी, तो 1935 में। 1935 में क्या स्टेला क्रैमरिश ने क्या किया, तो बादामी की गुफाओं का खोज किया, ठीक है। फिर 1938 में, 1938 में क्या हुआ, तो इसमें हुआ कार्ल खंडलवाला ने क्या किया, इनकी जो पुस्तक थी इंडियन स्कल्पचर एंड पेंटिंग, ये इनकी पुस्तक है, ठीक है। पुस्तक भी आप लोग ध्यान देते रहिएगा जो भी बीच बीच में आ रही हैं। तो 1938 में कार्ल खंडलवाला ने क्या किया, तो इनकी जो बुक थी इंडियन स्कल्पचर एंड पेंटिंग, ठीक है, तो उसमें इन्होंने एक रंगीन चित्र प्रकाशित किए। किसके चित्र प्रकाशित किए, तो बादामी के रंगीन चित्र प्रकाशित किए, ठीक है, बादामी के रंगीन चित्र प्रकाशित किए। अब गुफाएं देख लीजिए, तो इसमें टोटल चार गुफाएं हैं, ठीक है। टोटल कितनी गुफाएं हैं, तो चार गुफाएं हैं। अब तीन जो हैं वो ब्राह्मण या हिंदू धर्म से संबंधित है और जो एक है एक जो गुफा है वो किससे संबंधित है? तो जैन से संबंधित है, ठीक है। तो अब जो तीन गुफाएँ हिंदू धर्म से संबंधित है उसमें भी देख लीजिए, पहला, दूसरा और तीसरा, ये जो तीनों हैं ये ब्राह्मण धर्म से संबंधित है। और पहला भी जो है वो आपका शैव संप्रदाय से हो जाएगा, ठीक है। शैव यानी जो शिव के जो अनुयायी थे, जो शिव को मानते थे, उससे संबंधित हो जाएगा। दूसरा क्या है? वैष्णव, और तीसरा भी वैष्णव। तो दूसरा और तीसरा वैष्णव हो जाएँगे और पहला कौन हो जाएगा? तो शैव से धर्म संबंधित हो जाएँगे। और जो पहला है, ऐसे मतलब ध्यान रखिएगा कि जो पहला गुफा होगा वही सबसे पहले बनेगा, तो वही सबसे प्राचीन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दूसरा और तीसरा, तो जो दूसरा है जो वैष्णव धर्म से संबंधित है वो क्या हो जाएगा? तो सबसे छोटी गुफा हो जाएगी आपकी। और उसके बाद से जो तीसरा होगा, ठीक है, तो वो आपका क्या हो जाएगा? सबसे बड़ी हो जाएगी। तो अब इसको ऐसे थोड़ा ध्यान रखिएगा कि जो पहला होगा तो जो सबसे पहले बनेगा तो क्या हो जाएगा? वो सबसे प्राचीन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो बचेगा तो भैया वो मतलब कि ना बहुत बड़ा होगा ना बहुत छोटा होगा, मतलब ऐसे समझ लीजिए कि ये बीच का ही रहेगा, ठीक है। और उसके बाद से फिर आपका जो तीसरा हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? वो सबसे बड़ा हो जाएगा, ठीक है। सबसे बड़ा मतलब सबसे प्राचीन भी यही रहेगा और सबसे बड़ा भी इधर रहेगा। बीच वाला क्या हो जाएगा? बीच वाला इन दोनों से छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा? तो ये आपका छोटा हो जाएगा। और जो गुफा नंबर चार है तो वो आपका किससे संबंधित है? तो वो आपका जैन धर्म से संबंधित है, ठीक है। अब प्रतिलिपियां देख लीजिए, तो बादामी की जो प्रतिलिपियां हैं वो किसने बनाई हैं? तो जे एम अहिवासी, जे एम अहिवासी और के के हैबर ने बनाई हैं, ठीक है। वैसे जे एम अहिवासी आपके क्वेश्चन में पूछे जाते हैं। पिछली बार टी जी टी 2021 में क्वेश्चन आया हुआ था कि बादामी की गुफाओं का प्रतिलिपियां किसने बनाई थी, तो वो जे एम अहिवासी हो जाएँगे। इनको भी ध्यान रखिएगा, के के हैबर को क्या पता कहीं ये भी पूछ लिए जाए। और किसके निर्देशन में किया, अगर पूछा जाए कि इन गुफाओं का जो प्रतिलिपियां बनाई गई हैं वो किसके निर्देशन में बनाए इन लोगों ने, तो किसके निर्देशन में बनाए, तो कार्ल खंडेलवाल के निर्देशन में बनाएँगे, ठीक है। अब देख लीजिए कि बादामी की गुफाओं का निर्माण किसने कराया, ठीक है, किस राजवंश ने निर्माण कराया बादामी की गुफाओं का, तो वो चालुक्यों ने कराया, ठीक है, चालुक्य कराएँगे, ठीक है। अब देख लीजिए सबसे पहले गोपुरम, सबसे पहले गोपुरम, ठीक है, जो मतलब जो टेम्पल्स हैं या फिर जो केव्स वगैरह हैं, तो सबसे पहले गोपुरम कब से, कहाँ से बनना शुरू हुआ, तो वो हमारा बादामी से बनना शुरू हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले गोपुरम कहाँ से बनना शुरू हुआ, तो वो बादामी से इसकी शुरुआत हो जाएगी। पहला हिंदू धर्म से संबंधित गुफा, ठीक है, मतलब जो भी गुफाएँ हैं ज़्यादातर आपको पता ही होगा वो जैन से या फिर बौद्ध से रिलेटेड हो जाएगा, लेकिन ये पहला गुफा था जो कि हिंदू से रिलेटेड बना था, ठीक है।
अब देख लीजिए इसके चित्र, इसमें चित्र कौन-कौन से मिले हैं, ठीक है। तो शिव विवाह से संबंधित ये आपका सबसे इम्पोर्टेंट है। इसको स्टेला क्रैमरिश ने क्या बताया है? स्टेला क्रैमरिश ने बताया है कि ये शिव विवाह से संबंधित गुफा है या चित्र यहाँ मिला है। तो ये आपका इम्पोर्टेंट है, ये एग्जामों में भी पूछा जाता है कि शिव विवाह से संबंधित चित्र कहाँ है, तो वो आपका बादामी की गुफा में हो जाएगा। विरहड़ी स्त्री, अगर शोकाकुल स्त्री आ जाए, ठीक है, शोकाकुल, शोकाकुल स्त्री, तो ये आपकी कहाँ हो जाएंगे? तो ये आपकी बाघ में हो जाएंगे, ठीक है। तो ये थोड़ा ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट है आपका इंद्र सभा में गायन वादन, ठीक है। इंद्र सभा में क्या हो रहा है? तो गायन वादन हो रहा है। विद्याधरों में उड़ते युगल, विद्याधरों में उड़ते युगल। फिर है आपका नटराज, ठीक है, नटराज है जो 18 हाथ बने हुए हैं इसमें, ठीक है। और मुद्राएं कितनी हैं? तो 16 है, 16 मुद्राएं हैं, 18 हाथ हैं, और कौन है वो? नटराज हैं। फिर आपका आ जाएगा वराह की प्रतिमा, ठीक है, वराह की प्रतिमा, किसकी प्रतिमा? तो वराह की प्रतिमा। फिर उसके बाद से जो लास्ट है और इम्पॉर्टेंट भी है वो आपका हो जाएगा जैन तीर्थंकर। जैसा कि पता है गुफा नंबर 4 क्या है? गुफा नंबर 4 किससे संबंधित है? तो जैनों से संबंधित है, जैन से संबंधित है। तो वहाँ पे किससे संबंधित चित्र मिलेंगे? तो वो हमारे सबसे लास्ट में क्या मिलेगा? तो जैन से, जैन तीर्थंकर से संबंधित मिलेगा, जिसमें भी महावीर और पार्श्वनाथ को चित्रित किया गया है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया बादामी। एक बार देख लीजिए, अगर नदी पूछ लिया जाए, ठीक है, वैसा तो नदी का कुछ नहीं है, लेकिन नदी मालप्रभा, इसको थोड़ा आप लोग दिमाग में रखिएगा, ठीक है। कौन सी नदी? तो मालप्रभा, ठीक है। और स्थिति क्या है? तो कर्नाटक है, ठीक है। बीजापुर आपका जिला हो जाएगा। स्थान कौन सा हो जाएगा? तो स्थान आपका आई होल हो जाएगा। प्राचीन नाम क्या है? तो वात्यापीपुरम है। गुफाओं का निर्माण कब हुआ है? तो शुरू किसने कराया? तो कीर्तिवर्मन ने। पूर्ण किसने कराया? तो पुलकेशिन द्वितीय और मंगलेश कराएंगे, ठीक है। खोज किसने की है? तो स्टेला क्रैमरिश ने की है। कब की है? तो 1935 में की है। 1938 में क्या हुआ है? तो जो कार्ल खंडेलवाल थे उन्होंने क्या किया? तो उनकी एक बुक थी इंडियन स्कल्पचर एंड पेंटिंग, तो उसमें उन्होंने इसकी चित, एक चित्र का रंगीन रंगीन चित्र प्रकाशित किया, ठीक है। टोटल गुफाएं कितनी थी? तो चार थी, तीन हिंदू से संबंधित थी, एक जैन से संबंधित थी। पहला, दूसरा, तीसरा हिंदू से संबंधित था, चौथा जैन से संबंधित था। प्रतिलिपियां किसने बनाई? तो इसकी प्रतिलिपियां किसने बनाई? तो जे एम अहिवासी और के के हैबर हो जाएंगे। किसके निर्देशन में बनाया? तो कार्ल खंडेलवाल के निर्देशन में, ठीक है। फिर इन गुफाओं का इन गुफाओं का निर्माण किसने कराया? तो चालुक्य राजवंश कराएँगे, ठीक है। और बाकी आपका ये चित्र है तो शिव विवाह सबसे इम्पोर्टेंट है, नटराज हैं, जैन तीर्थंकर हैं और विरहणी स्त्री है, इंद्र सभा में गायन वादन। तो ये हमारा हो गया बादामी, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही और अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं एलोरा के साथ।